नमस्कार गाइस, आपको जानकर बहुत ज्यादा खुशी होगी कि गुड़गांव में नई वैकेंसीज निकली है क्लर्क की गाइस। टोटल पोस्ट आपकी सत्रह रहेंगी गाइस। आगे की जानकारी बताने से पहले आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको हमारी जानकारी मिलती रहे और हमारी अपडेट आपके पास आती रहे गाइस। और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें गाइस। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। जो क्लर्क की पोस्ट रहेंगी गाइस वो रहेंगी आपकी सेवनटीन, सत्रह। गाइस ये जो वैकेंसी निकली है गुरुग्राम district court में निकली है, ठीक है गाइस। तो मैं आपको बता देता हूं, जनरल की गाइस आठ पोस्ट रहेंगी और जनरल पीएच यानी कि जो हैंडीकैप है उनकी एक वैकेंसी है गाइस, और जनरल ईएसएम की टू वैकेंसीज हैं और एससी की शेड्यूल कास्ट तीन है गाइस, और बीसीए, बीसीए की गाइस दो हैं और बीसीबी की गाइस एक। तो गाइस इसमें आपके पास हिंदी होनी चाहिए टेंथ में या संस्कृत, और आपके पास इसमें बीए की डिग्री मांगी गई है गाइस। आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, बीए या बीएससी जो भी कुछ हो, लेकिन ग्रेजुएशन होनी चाहिए। इसके बाद गाइस पे स्केल, मैं आपको पे स्केल बता देता हूं। जो सरकारी कर्मचारियों का पे स्केल होता है कोर्ट में वो ही आपको मिलेगा गाइस, ठीक है। ये है आपका पे स्केल। और ये गाइस शुरू शुरू में भर्ती जो रहेगी आपकी सिक्स मंथ की रहेगी गाइस, सिक्स मंथ की, जब तक किसी गवर्नमेंट जॉब की गवर्नमेंट जॉब की भर्ती नहीं होती है। आप ऐसे समझो मोटे मोटे शब्दों में कि हरियाणा में अगर भर्ती होगी क्लर्कों की तो तब आपको हटा दिया जाएगा, उनको लगा दिया जाएगा। अब आ जाओ नई बात पे, हरियाणा में कोई भर्ती ही नहीं हुई क्लर्क की। ये पूछो कब से? 2016 से गाइस, 2016 से 2024 तक हरियाणा में कोई भर्ती हुई नहीं है। अभी भर्ती चल रही है गाइस सेट की, उसमें भी फंडा फंसा पड़ा है, कोर्ट में केस है गाइस, ये भर्ती भी नहीं होनी, मैं आपको बता दूं। इसीलिए गाइस फॉर्म भरिए, ऑफलाइन फॉर्म है, तरीका मैंने बता रखा है, एड हॉक बेसिस, ठीक है गाइस। फ्री फंड की जॉब है, अपनी अच्छे से जॉब करते रहिए, आगे बढ़ती रहेगी गाइस। दोबारा सुन लीजिए, है तो ये गवर्नमेंट जॉब, लेकिन जॉब करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जब तक किसी की परमानेंट जॉब नहीं लगती तब तक आपको हटाया नहीं जाएगा, और हो सकता है गाइस आपको पक्का भी कर दिया जाए, मैं आपको बता दूं, ठीक है। ये आपके बिहेवियर के ऊपर डिपेंड करता है गाइस, ठीक है। इसके बाद सिलेक्शन क्या होगा आपका गाइस? सिलेक्शन होगा इंग्लिश कंपोजिशन का 50 मार्क्स का टेस्ट है गाइस। इंग्लिश कंपोजिशन का 50 मार्क्स का टेस्ट है, जिसमें आपको 33% लेने गाइस, 33% नंबर इंग्लिश में लेने हैं। और इसके बाद गाइस हिंदी, हिंदी में भी आपका 50 मार्क्स का टेस्ट है, इसमें भी आपको 33%। और सिलेक्शन के लिए गाइस आपको 40% लेने। मैं एक एक बिंदु खोलकर बता रहा हूं आपको पूरी डिटेल।
तैतीस परसेंट, तैतीस परसेंट ओवरऑल, चालीस परसेंट अगर आपको जॉब चाहिए तो चालीस परसेंट आपको लेने पड़ेंगे। अब इसमें आपको गाइस क्या करना है, आपको कंप्यूटर चलवा के देखेंगे। कंप्यूटर में आपसे कंप्यूटर प्रोफेंसी, मतलब प्रोफेंसी का मतलब होता है कि आपको कंप्यूटर के बारे में कितना ज्ञान है। आप कुछ नहीं है गाइस इसमें, मैं आपको बता दूं, ये तो ड्रामा, असलियत तो मुद्दा यही है, ठीक है। प्रोफेंसी में आपको कंप्यूटर में कंप्यूटर किसने बनाया, कंप्यूटर पे टाइपिंग कैसे होती है, कंप्यूटर में वर्ड पैड, ये प्रोफेंसी में आते हैं गाइस, और टाइपिंग आपकी देखी जाएगी, ठीक है। वर्ड प्रोसेसिंग ये पूछा जाएगा आपसे, और सेपरेट सीट, सेपरेट सीट आपको पता ही होगा कैसे बनाते हैं, जो कंप्यूटर वाले जानते होंगे अच्छे से, बहुत इजी जॉब है, ठीक है गाइस। ये होगा आपका फॉर्म कैसे भराया जाएगा, ऑफलाइन। लास्ट डेट है आपकी गाइस बाईस बारह दो हजार तेईस, लास्ट डेट रहेगी आपकी बाईस बारह दो हजार तेईस। अब आपको इसको रहने दो गाइस। अब आपको फॉर्म कहां मिलेगा, ये भी तो बात है। फॉर्म District Court का निकालने का तरीका मैंने आपको बता रखा है। गुरुग्राम District Court की साइट पर जाइए, वहां से रिक्वायरमेंट के ऑप्शन पे जाइए, और रिक्वायरमेंट के ऑप्शन पर जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करने के बाद फॉर्म निकल जाएगा, ठीक है। उस फॉर्म को कंप्यूटर वाले के पास जाकर निकलवा लो। अब आ जाओ भरने के तरीके। गाइस सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट बात यह है कि उसमें जो भरने का तरीका है वो अलग है, और भरने का तरीका, हालांकि इसमें तो यह बताया गया कि अपना बायोडाटा लो, उसको लिख दो, लेकिन ऐसे काम नहीं चलता। काम चलता है ऐसे, उस फॉर्म को निकलवा लीजिए। अगर फॉर्म ना निकले तो मैंने फॉर्म डाल रखा है अपने उसमें वीडियोस में। उस फॉर्म में लिफाफे के ऊपर जब आप फॉर्म लिफा एड्रेस लिखो तो आपको क्या लिखना है, district and session court job ad hoc basis. मतलब ये जो तरीका मैंने बता रखा है लिफाफे पे जो लिखा है वही सेम लिखना है आपको, और साइड में गुरुग्राम एड्रेस सब कुछ। आप जब नोटिफिकेशन में जाएंगे तो आप नोटिफिकेशन में आपको एड्रेस के बारे में पता चल जाएगा गाइस। और इसकी एज अठारह से बयालीस साल है गाइस, सुनहरा मौका है, क्योंकि दो हज़ार सोलह से कोई भी क्लर्कों की भर्ती नहीं हुई है। आपको बता दूं कौन कौन सी भर्ती नहीं हुई है, ना कंडक्टर, ना ड्राइवर, ना रोडवेज, सॉरी कंडक्टर, ना ड्राइवर, ना क्लर्क, ठीक है, ना पियन। ग्रुप डी की जो बता रहा हूं, जिसके आप इंटरव्यू दे रहे हो, बहुत इजी जॉब है, उसका भी ग्रुप डी का भी टेस्ट है जो इतना हार्ड लिया गया हरियाणा सरकार के द्वारा, और आपको ये फ्री में जॉब मिल रही है। तो गाइज इंटरव्यू दीजिए, और इसमें तो बस आपका टेस्ट ही है। तो I hope guys आप समझ गए होंगे, और किसी को कोई दिक्कत हो तो मेरे पास कमेंट करे गाइज, मैंने अपना फोन नंबर दे रखा है, मेरे पास कॉल कर सकते हैं गाइज, ठीक है गाइज।
और किसी भी समस्या के लिए मैं तुम्हारे लिए 24 घंटे तत्पर हूं। आपको बस मेरा सहयोग करना है गाइज, एक लाइक करना है और एक सब्सक्राइब करना है, जिससे आपके पास मेरी अपडेट आती रहे गाइज। और कैसी भी कोई समस्या हो मुझे बताएं अपनी। गाइज इंग्लिश कंपोजिशन टेस्ट रह गया था आपका और हिंदी कंपोजिशन टेस्ट रह गया था, तो आपको पता होना चाहिए इंग्लिश कंपोजिशन टेस्ट और हिंदी कंपोजिशन टेस्ट क्या होता है। तो गाइज ये 50 मार्क्स के होंगे आपके। इंग्लिश कंपोजिशन टेस्ट में आपका क्या होगा कि आपको एक टॉपिक दे दिया जाएगा, उसके ऊपर आपको एक पैराग्राफ लिखना होगा, ठीक है गाइज। ये तो रहा एक पोर्शन इंग्लिश का। दूसरा क्या होगा, एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा और उस पैराग्राफ के क्वेश्चन दे दिए जाएंगे, तब आपको उस पैराग्राफ को पढ़कर उसके आंसर लिखने होते हैं। इसे कहते हैं इंग्लिश कंपोजिशन टेस्ट। यही प्रोसीजर हिंदी में रहेगा। हिंदी में एक टॉपिक दे दिया जाएगा, उसके ऊपर आपको एक सौ वर्ड्स में या डेढ़ सौ वर्ड्स में टॉपिक लिखना है, ठीक है गाइस। और हिंदी में ही आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा, उसके क्वेश्चन दे दिए जाएंगे और फिर उसके हिंदी के पैराग्राफ को पढ़कर आपको उसके आंसर लिखने होंगे क्वेश्चनों के लिए, ठीक है गाइज। ये तो रहे आपके पैराग्राफ के मतलब कंपोजिशन टेस्ट, ठीक है गाइज। इससे अलग मैंने आपको बता दिया कि प्रोफेंसी टेस्ट में आपसे ये पूछा जाएगा, वर्ड प्रोसेसिंग में आपसे वर्ड से रिलेटेड, एमएस वर्ड से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर किए जाएंगे, जो जनरली आम होते हैं गाइज, इतने हार्ड नहीं होते, ठीक है गाइज। फॉर्म भरने का तरीका मैंने आपको बता ही दिया है, सारी जानकारी मैंने आपको दे दी है। अगर आपको फॉर्म भरना नहीं आता तो आप मेरे वीडियोस में जाकर फॉर्म भरना देख सकते हैं, ठीक है गाइज। और अच्छे से इस फॉर्म को फिलअप करें और कोई भी बात हो मुझे बताएं, ठीक है गाइज। Thank you guys.